Bihar के पटना रलवे स्टेशन को मिली दो दो नई ट्रेन का बड़ा तोहफा। जानेंगे इस अपडेट में आखिर छठ के बाद यह ट्रेन कब से चलेगी और क्या रहेगा इसका टाइमिंग। इस वीडियो में हम आपको इस ट्रेन का स्टॉपेज भी बताएंगे, साथ ही बुकिंग सुविधा के बारे में भी बताएंगे। तो चलिए इस वीडियो में बढ़ते हैं आगे। साथ ही पटना रलवे स्टेशन ही नहीं बल्कि पटना रलवे स्टेशन के आसपास के नज़दीकी रेलवे स्टेशन से आने वाली वो हर बड़ी खबर का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। पटना को दो नई ट्रेन मिली है। यह दोनों नई ट्रेन पटना से ही केवल चलेंगी और पटना नहीं वापस आएंगी। कहने का मतलब यह है कि यह एक ऐसी स्पेशल ट्रेन होगी जो कि एक तरफा चलाई जाएगी। पटना से इस ट्रेन का शुरुआत होगा। पहली ट्रेन पटना से टाटानगर के लिए चलेगी और दूसरी ट्रेन पटना से शालीमार के लिए चलाई जाएगी। अब बात करते हैं दोनों ही ट्रेनों के डिटेल्स के बारे में। पटना से टाटानगर के लिए ट्रेन zero eight double one two के साथ चलाई जाएगी जो कि पंद्रह नवंबर को चलेगी। पटना से यह ट्रेन दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर खुलेगी और रात बारह बजकर सात मिनट पर धनबाद पहुंचेगी। अगले दिन यह ट्रेन पाँच बजकर पाँच मिनट पर टाटानगर पहुंचेगी और इस ट्रेन में आपको AC third tier, second tier के अलावे नौ स्लीपर कोच की सुविधा रहेगी और नौ सेकेंड सीटिंग की कोच दिए गए हैं। बुधवार से दोनों ही ट्रेनों में रिजर्वेशन शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अब बात करते हैं दूसरी ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। हमारी दूसरी ट्रेन चलाई जाएगी पटना से शालीमार के बीच। यह ट्रेन दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर पटना जंक्शन से खुलेगी। ट्रेन नंबर zero eight zero one zero के साथ आप इस ट्रेन की बुकिंग करवा सकते हैं बुधवार से ही और यह ट्रेन रात बारह बजकर सात मिनट पर धनबाद पहुंचेगी। अगले दिन यह ट्रेन सुबह नौ बजकर दस मिनट पर शालीमार पहुंचेगी और रास्ते में यह ट्रेन राजेंद्र नगर टर्मिनल, पटना साहिब, फतुहा, बख्तियारपुर, मोकामा, Kiul आदि रेलवे स्टेशन पर रुकते हुए चलेगी। और इस दूसरी ट्रेन में सुविधा आपको यह मिलेगी कि इसमें आपको बारह कोच स्लीपर का, तीन कोच सेकंड सिटिंग का, इसके अलावा थर्ड टायर एसी और सेकंड टायर एसी का भी सुविधा देखने को मिलेगा। तो ये था आज का हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट। ये अपडेट आपको पसंद आया होगा उम्मीद करते हैं। नेक्स्ट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ ही दानापुर डिवीजन के अलावा मालदा डिवीजन से आने वाली वो हर बड़ी खबरों का अपडेट के लिए भी आप हमें इस वीडियो को आगे शेयर कर सकते हैं।